स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 11 के रसायन विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे वर्ग माध्य मूल वेग और ताप में संबंध। माना वर्ग माध्य मूल वेग को सी से प्रदर्शित करते हैं और ताप को सी से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ दोनों में क्या संबंध है आज इस वीडियो में बताया जाएगा और एक एक लाइन आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा। जहाँ आपको समझ में नहीं आएगा वहाँ तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पहले हेडिंग को नोट कर लीजिए, वर्ग माध्य मूल वेग और ताप में संबंध। कल के वीडियो में बताया गया था कि गैस के दाब का सूत्र, तो गैस के दाब का सूत्र क्या होता है, तो P बराबर होता है एक बटा तीन यम एन सी स्क्वायर बटा भी। यह किसका सूत्र है, तो गैस के दाब का जो है यह सूत्र है। अब यहाँ पे जो यम एन देख रहे हैं, यहाँ पर बड़ा लिख सकते हैं, बड़ा यम, और बड़ा यम बराबर क्या होता है, तो यम एन, माने यम एन जो है, यम एन का नाम क्या है, तो ये दोनों को अगर देखा जाए यम एन को मिलाया जाएगा तो ये बड़ा यम बना है, तो उसका नाम है गैस का कुल द्रव्यमान। क्या नाम है, गैस का कुल द्रव्यमान। और यम का नाम अगर पूछा जाए तो मोलर द्रव्यमान, और यन का नाम इसका क्या है, तो मोलों की संख्या है। ये दोनों कितने के बराबर होता है, तो यम के बराबर होता है। और यम बड़ा यम का नाम क्या है, तो गैस का कुल जो है द्रव्यमान। तो अब यहाँ यम एन को हटा देंगे, ठीक ना। यहाँ पर जो है चुक्की लिख लीजिएगा कि यम बराबर यम एन होता है, तो यम एन को हटाएंगे तो क्या बनेगा, P बराबर हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे एक बटा तीन, और यहाँ हो जाएगा यम कैपिटल हो जाएगा, सी स्क्वायर हो जाएगा, बटा क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, P बराबर क्या होगा, यम और सी स्क्वायर का गुणा जब एक में करेंगे तो क्या बनेगा, यम सी स्क्वायर हो जाएगा, बटा हो जाएगा, तीन में भी का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, तीन भी हो जाएगा। अब यहाँ पे जो इसमें गुणा कर लेंगे, तीन से इसमें गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यम सी स्क्वायर बराबर होगा तीन हो जाएगा, पी भी हो जाएगा। तीन भी का गुणा किस में किए हैं, पी में किए हैं, तो क्या बना, तीन पी भी हो गया। अब यहाँ पे सी स्क्वायर को रोक लेंगे तो सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, तीन पी भी बटा क्या हो जाएगा, नीचे जाएगा क्या जाएगा, यम। तो समझ में आ रहा होगा, एक एक लाइन को समझिएगा। यह किसका सूत्र था, गैस के दाब का सूत्र था। यम एन को हटा दिए, बड़ा एम हो जाएगा, कैपिटल एम हो गया। तीन जो है यम और सी स्क्वायर का गुणा एक में कर लेंगे तो यम सी स्क्वायर हो जाएगा और तीन में भी का गुणा करेंगे तो तीन भी होगा, तीन भी का गुणा पी में कर लिए, तीन पी भी हो गया और यम को नीचे भेज दे क्योंकि गुणा है तो भाग बन जाता है तो सी स्क्वायर तीन पी भी बटा क्या आ गया, यम आ गया। जब इसका वर्ग इसके ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा, सी बराबर हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा, अंडर रूट में क्या लिखेंगे, तीन पी भी बटा क्या हो जाएगा, यम हो जाएगा। तो सी का मान क्या आ गया, तीन पी भी बटा क्या आ गया, यम अंडर रूट में। लेकिन संबंध क्या है, तो वर्ग माध्य मूल वेग और ताप में संबंध चाहिए, ताप चाहिए, यहाँ ताप अभी तक नहीं आया है, अब इसमें दाब है और आयतन है। तो एक सूत्र पढ़े हैं गैस समीकरण, आदर्श गैस समीकरण पढ़े होंगे, पी वी बराबर क्या होता है, एन आर टी होता है, लेकिन एक मोल के लिए चलेंगे तो पी वी बराबर क्या होता है, आर टी होता है। अब ये पी वी को हटा देंगे और उसके जगह पे क्या लिखेंगे, आर टी लिख लेंगे। तो सूत्र क्या बन जाएगा, सी बराबर हो जाएगा और अंडर रूट में क्या लिखेंगे यहाँ पर तीन हो जाएगा, पी भी हट जाएगा, उसके जगह क्या लिखेंगे आर टी हो जाएगा, बटा क्या हो जाएगा, यम हो जाएगा। तो सी बराबर क्या बन गया, तीन under root three R T बटा क्या है, यम हो जाएगा। इसका मतलब जो सी है ये किसके अनुक्रमानुपाती हो जाएगा, मतलब टी के लिए अनुक्रमानुपाती हो जाएगा और यम के लिए क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। यहाँ अर्थात लिख सकते हैं सी जो है अनुक्रमानुपाती क्या हो गया, अंडर रूट टी, मतलब ये थ्री आर जो है क्या है, ये नियतांक है और ये टी के लिए क्या होगा, ये टी के लिए अनुक्रमानुपाती हो जाएगा और यम के लिए क्या बनेगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। तो यहाँ पे सिद्ध हो गया कि वर्ग माध्य मूल जो वेग है वो परम ताप के क्या है, वर्गमूल के क्या है, अनुक्रमानुपाती होता है। यहाँ लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि वर्ग माध्य मूल वेग जो है परम ताप के क्या है, वर्गमूल के क्या है, अनुक्रमानुपाती होता है। और किसके लिए व्युत्क्रमानुपाती होगा, तो यम के लिए जो है वो यम के लिए माने आपका कुल द्रव्यमान के लिए क्या बन जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। तो यहाँ लिख सकते हैं सी व्युत्क्रमानुपाती एक बटा जो है करणी में क्या लिख सकते हैं, यम लिख सकते हैं। ये बटा में है, देखिए बटा में, इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती। ये बटे में नहीं है इसलिए इसका नाम क्या है, अनुक्रमानुपाती। तो अनुक्रमानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती पहले आप सभी विद्यार्थी सीख लीजिए कहाँ पे हम अनुक्रमानुपाती बोलेंगे और कहाँ पे जो है व्युत्क्रमानुपाती बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, अनुक्रमानुपाती, और यहाँ पे क्या बोलेंगे, व्युत्क्रमानुपाती। अब यहाँ दो गैसों के लिए लेंगे तो क्या बनेगा, सी वन बटा सी टू बराबर हो जाएगा, अंडर रूट में क्या बनेगा, टी वन बटा क्या हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। ये कितने गैसों के लिए हो गया, तो दो गैसों के लिए यह बन गया सी वन बटा C C two, T one बटा टी टू हो जाएगा। और यहाँ पर अगर दो गैसों के लिए इसके लिए बनाते हैं तो क्या बनेगा, सी वन बटा जो है सी टू बराबर हो जाएगा, और यहाँ जो है एम टू नीचे बनेगा तो एम टू को इसको ऊपर कर करके क्या लिख सकते हैं, एम टू बटा क्या हो जाएगा, एम वन हो जाएगा। क्यों यहाँ एम टू टू ऊपर आ गया तो टू इसलिए क्योंकि ये बटा में है तो ऊपर चला जाएगा, तो क्या बनेगा सी वन बटा सी टू और अंडर रूट में क्या बन जाएगा, एम टू बटा यम वन हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कि वर्ग माध्य मूल वेग और ताप में क्या संबंध है। अब अगला हम लोग संबंध पढ़ेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे अगला संबंध वर्ग माध्य मूल वेग। क्या रहेगा आपका? वर्ग माध्य मूल वेग, माध्य मूल क्या है? वेग है। वर्ग माध्य मूल वेग तथा, तथा लिखेंगे घनत्व, तथा गैस का घनत्व, तथा गैस का घनत्व में संबंध, गैस का घनत्व, घनत्व में संबंध, में संबंध। तो वर्ग माध्य मूल वेग तथा गैस के घनत्व में क्या है संबंध। तो अब संबंध इनके बारे में भी समझ लेंगे कि गैस के घनत्व में क्या संबंध है, मतलब सी और डी में क्या संबंध है। सी का नाम क्या है? वर्ग माध्य मूल वेग है, और घनत्व को किससे प्रदर्शित करेंगे? डी से। तो हम लोग पढ़े थे कल गैस का दाब का सूत्र। तो गैस का दाब का सूत्र क्या होता है? पी बराबर होता है एक बटा तीन होता है, और क्या होता है? यम एन सी स्क्वायर बटा क्या होता है? भी होता है। यह किसका सूत्र है? तो गैस के दाब का सूत्र है। अब यहाँ पे जो है यम एन कितने के बराबर होता है? तो यहाँ लिख सकते हैं यह कुल द्रव्यमान है, यम बराबर क्या होता है? यम एन। अब यहाँ यम एन को हटा देंगे, उसके स्थान पे लिखेंगे पी बराबर एक बटा तीन हो जाएगा, और यहाँ बनेगा यम सी स्क्वायर बटा क्या हो जाएगा? भी हो जाएगा। तो यम एन के जगह पे क्या लिखे हैं? यम लिख सकते हैं। तो यम का नाम क्या है? कुल द्रव्यमान है, और यह यम का नाम क्या है? तो मोलर द्रव्यमान है, और यह एन का नाम क्या है? तो मोलों की संख्या है। तो अब यहाँ पे जो है घनत्व का एक सूत्र पढ़े होंगे, घनत्व बराबर होता है, अब यहाँ सूत्र लिख लीजिएगा कि घनत्व का सूत्र होता है, घनत्व डी बराबर होता है द्रव्यमान बटा आयतन होता है। द्रव्यमान बटा क्या होता है? आयतन। डी बराबर यम बटा भी, माने यम का नाम क्या है? द्रव्यमान है, और भी का नाम क्या है? जो है आयतन है। तो द्रव्यमान बटा आयतन। अब यहाँ देखिए ध्यान से, यम बटा भी है। अब यह यम बटा भी को अगर हटा दिया जाए उसके स्थान पे तो क्या लिख सकते हैं? तो डी लिख सकते हैं। तो अगला लाइन क्या बनेगा? पी बराबर होगा एक बटा तीन हो जाएगा, और यम बटा भी के जगह पे क्या लिखेंगे? यहाँ पर डी लिख लेंगे। क्या लिखेंगे? डी, और बगल में क्या होगा? सी स्क्वायर हो जाएगा। तो डी सी का स्क्वायर कैसे बना, ये डी कैसे बन गया? तो यम बटा भी जो है डी बन जाएगा। अब यहाँ इसमें गुणा कर लेंगे तीन में, तो क्या बनेगा? यहाँ पर डी में सी का गुणा हो जाएगा तो क्या बनेगा? डी सी।
तो डी सी का यहाँ पे स्क्वायर बन जाएगा बराबर तीन में पी का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, तीन पी हो जाएगा। अब यहाँ सी स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो सी स्क्वायर क्या हो जाएगा, तीन पी बटा नीचे क्या जाएगा, डी नीचे जो है चला जाएगा। मतलब यहाँ गुणा है तो ये बन जाएगा भाग। अब ये वर्ग जब इसके ऊपर जाएगा तो सी बराबर क्या होगा, तो अंडर रूट में आ जाएगा और यहाँ लिखेंगे तीन पी बटा क्या है, डी हो जाएगा। तो तो समझ में आ गया होगा कैसे इस सूत्र का निगमन किया जा रहा है। तो इसे आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में ज़रूर नोट कीजिए, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब आगे बढ़ेंगे। अब ये सी का नाम क्या है, तो वर्ग माध्य मूल वेग है और इसका नाम घनत्व है। तो क्या दोनों में संबंध आ गया, मतलब सूत्र बन गया। सी और डी में क्या सूत्र होता है, तो सी बराबर अंडर रूट थ्री पी बटा क्या है, डी है। इसका मतलब जो वर्ग माध्य मूल जो वेग है यह घनत्व के क्या है, तो घनत्व के क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा, क्योंकि ये बटे में है इसलिए व्युत्क्रमानुपाती बोलेंगे। और जो वर्ग माध्य मूल वेग है यह दाब के लिए क्या होगा, तो दाब के लिए अनुक्रमानुपाती होगा और डी के लिए मतलब घनत्व के लिए क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो यहाँ पे एक लाइन और चाहे तो लिख सकते हैं, सी व्युत्क्रमानुपाती एक बटा अंडर रूट डी। मतलब ये जो वर्ग माध्य मूल वेग है वह घनत्व के क्या होगा, तो घनत्व के वर्गमूल के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। अगर यहाँ दो गैसों के लिए देखा जाएगा तो दो गैसों के लिए अगर लिखेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी वन बटा क्या हो जाएगा, सी टू बराबर हो जाएगा एक बटा अंडर रूट में क्या लिख सकते हैं, डी वन बटा क्या हो जाएगा, डी टू। ये डी टू जो है देख रहे हैं, डी टू इसको कहाँ भेज सकते हैं, ऊपर भेज सकते हैं, डी टू ऊपर चला जाएगा तो क्या बनेगा, सी वन बटा सी टू बराबर हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो अंडर रूट क्या बनेगा, डी टू बटा क्या हो जाएगा, डी वन हो जाएगा। तो ये जो सूत्र आ गया किसका आ गया, वर्ग माध्य मूल वेग और क्या है, घनत्व में जो है संबंध है। तो आज जो है दो संबंध बताया गया, तो दो संबंध जो है आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। तो ये दोनों संबंध को अपने कॉपी में ज़रूर नोट कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि चैनल पर आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज का पढ़ाई जो है इतना ही रहेगा। अब मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।